मैं कौन सा बिजनेस करूँ? कौन सा बिजनेस मेरे लिए बहतर रहेगा? कुछ समझ में नहीं आ रहा है ये सवाल उन सभी युवाओं के जहन में आता है जो बिजनेस तो करना चाहते हैं पर डिसाइड नहीं कर पाते कि कौन सा बिजनेस टाट करें तो आईए इस सवाल का जवाब हम आपको इस वीडियो में देते हैं स्वागत है आपका सीखे बिजनेस चैनल पे और आज हम बात करेंगे कि कैसे डिसाइड करें अपना पहला बिजनेस आज की युवाओं के अंदर जोस है, जुनून है और वो सभी समताय हैं जो जीवन में उन्हें एक कामियाब इंसान बना सकती है पर उन्हें तलास है सही रास्ते की वो रास्ता जो उन्हें मंजिल तक पहुँचा सके और ये रास्ता चुनने में उन्हें कौन मदद करेगा? वो रास्ता आपको खुद चुनना पड़ेगा कैसे? वो मैं बताता हूँ एक नोटबुक और पेल ले लिजे और एक छोटा सासाइमेन करिए मेरे साथ एक पेज पे उन 15 चीज़ों की लिश्ट बना लिजे जो आपका passion, interest या hobbies हो ये वो लिश्ट होनी चाहिए जो आप दिन भर कर सकते हैं बिना interest लोज किये और हाँ इसमें सोना और टीवी देखना नहीं होता है इस लिश्ट में वो सभी चीज़ें लिखिए जो आप सीखना चाहते थे करना चाहते थे हमेशा से वो सभी चीज़ें जो आपकी आखों की चमक को बढ़ा देती है और आपकी energy level को दुबना कर देती है ये लिश्ट थोड़ी बड़ी भी हो सकती है पर कोई बात नहीं इस लिश्ट में वो problems और difficulties भी डाल दिजेगा जो आप रोज मर्रा के जीवन में जहिलते हैं सारे बिजनेस सफर कर रहा हैं लाखों लोग इसकी चपेट में आ गए हैं पर इस बड़ी प्रॉब्लम के साथ ही एक बड़ी opportunity भी आई है medical field में इसकी vaccine खोजने की होड मची है sanitizer, gloves and protective kits की market में high demand है mask compulsory हो गया है कई businessmen इससे related चीज़े बनाने और बेचने लगे हैं तो हो सकता है आपका अगला business भी किसी बड़ी problem का solution हो अब इस list के हर एक point को हम एक से 10 के बीच में score करेंगे और scoring का अधार होगा कि ये point आपको कितना excite करता है क्या business opportunities हैं इस point में और कितने लोगों को ये help कर सकता है या impact कर सकता है उनके रोजमर्णा के जीवन को scoring के बाद top 3 highest scoring points को select कर लीजे और उनमें से practically possible business select करिए और कोसिस करिए कि आपका business idea कम लागत से start हो जाए जैसे मान लेते हैं आपका filter result आता है cars तो कुछ ज़रूरी नहीं कि आप करोड़ों पर लगा कर मारूतिक एजेंसी ही खोले आप एक garage या एक car accessory shop या फिर innovative ideas जैसे steam car वास हो गया या custom designing shops हो गई वो भी आप खोल सकते हैं ये exercise आपके business को decide करेगा तो इसको समय दीजिए एक दिन दो दिन या हफता लगे तो दीजिए और खुले दिमाग से सोचने के बाद एक बहतरीन आइडिया के साथ अपना business start करिए और फिर देखेगा कि आपको सफल होने से कोई नहीं रोग सकता तो आगे बढ़िए और action लेना start करिए business related कोई भी queries आप मेरे instagram page सीखे business पे direct message करके पूछ सकते है ऐसे business related और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सीखे business को subscribe करें और इस वीडियो को like करें Thank you